दोस्तों नमस्कार। प्राकृतिक का भी रूप बड़ा ही निराला होता है, क्योंकि प्राकृतिक अपनी गोद में कई प्रकार की जड़ी बूटियाँ अपने अंदर संजोए रखती है। आज हम बात करेंगे दुनिया की सबसे ताकतवर सब्जी की, जो हमें जंगल, मेड़, नदी नाले व सड़क के किनारे जहाँ झाड़ियाँ हो वहाँ पर अपने आप वर्षा ऋतु में उगने वाली सब्जी की बेल जंगली करेला, देसी करेला, कंटोला आदि नामों से जाना जाता है। दोस्तों, यह बेल छः महीने यानी वर्षा ऋतु में पैदा होती है। जनवरी फरवरी महीने तक हमें फल देती है। इस करेले का साइज बहुत ही छोटा होता है और पकने के बाद लाल हो जाता है। लाल करेले से निकलने वाले बीजों के द्वारा इसे उगा सकते हैं या बेल को जड़ समेत उखाड़कर लाकर लगाने से भी अपने घर में लगा सकते हो। जंगली करेले के अंदर कई प्रकार के vitamin, protein, phosphorus, antioxidant, antidiabetic गुण पाए जाते हैं। इसके अंदर कोई किसी भी प्रकार की खाद व दवाई का प्रयोग नहीं होता। इसकी सब्जी हमारे शरीर में इम्यूनिटी बूस्टर का काम करती है। सबसे महत्वपूर्ण बात, इसमें कैलोरी बहुत कम होती है। 100 ग्राम के अंदर 17 ग्राम कैलोरी इसके अंदर होती है, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ही फायदेमंद है। चलो जानते हैं इसका किन किन बीमारियों के अंदर प्रयोग किया जाता है। नंबर एक, गर्भावस्था के दौरान कई महत्वपूर्ण स्थितियां पैदा होती है। उनमें से एक समस्या है न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स। देसी करेले की ताज़ी हरी पत्ती, जो विटामिन बी सी का अच्छा स्रोत माना जाता है, जो कोशिकाओं के विकास और प्रजनन के लिए ज़रूरी है। यदि गर्भवती महिला इसका प्रयोग करती है तो न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स की समस्या नहीं होगी। नंबर दो, हमारे शरीर में अत्यधिक विषैले कणों की मौजूदगी होना, जो स्वयं में एक बहुत ही अच्छी प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट होती है। कैंसर की समस्या को कम करने के लिए विटामिन सी हमारे शरीर से विषैले कणों को बेअसर करती है। जंगली करेला इसमें काफ़ी फ़ायदेमंद है। नंबर तीन, कंटोला में beta carotene, alpha carotene, lutein आदि पाए जाते हैं। ये सभी आपकी बढ़ती उम्र के लक्षण को कम करता है। ये आपकी त्वचा को स्वस्थ रखता है। इसके अलावा ये विभिन्न प्रकार की त्वचा रोगों से मुक्त रखता है। नंबर चार, आँखों की दृष्टि के लिए जंगली करेला काफ़ी मददगार है। विटामिन ए पाया जाता है, जो आँखों की दृष्टि के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। यानी कि आँखों की दृष्टि जो कम हुई है, उसे भी है, उसे भी ठीक करने में फ़ायदेमंद है। नंबर पाँच, जंगली करेले के पत्तों को पानी में उबालकर एक स्पून शहद मिलाकर लेने से बुखार यानी कि वायरल बुखार में फ़ायदेमंद है। नंबर छः, यदि आप भी खांसी से पीड़ित हैं तो जंगली करेले के तीन ग्राम पाउडर को ताज़े पानी से दिन में तीन बार लेने से काफ़ी आराम होगा, क्योंकि यह स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। नंबर सात, यदि कोई व्यक्ति गुर्दे की पथरी से पीड़ित है तो वह कंटोला का उपयोग करके गुर्दे की पथरी से राहत पा सकता है। एक गिलास दूध या पानी में दस ग्राम कंटोला पाउडर मिलाएँ। सुबह शाम लेने से यह पथरी को गलाकर बाहर निकाल देता है।
नंबर आठ, इसमें फाइबर की मात्रा होती है, पाचन को उत्तेजित करने में मदद करता है। यह अपच व कब्ज की समस्या का इलाज करने में मदद करता है। इसलिए आप भी जंगली करेले की सब्ज़ी खाना शुरू करें। नंबर नौ, यदि आपको अधिक पसीना आता है तो कंटोले के पाउडर के साथ स्नान करने से पसीना व शरीर की बदबू से काफ़ी फ़ायदा होगा। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हैं, यानी कि नुकसान। नंबर एक, आपके पाचन तंत्र को ख़राब कर सकता है यदि आप ज़्यादा मात्रा में इसका सेवन करेंगे तो। इसमें आपका पेट दर्द व दस्त की समस्या भी आ सकती है, इसलिए डॉक्टर की देखरेख में प्रयोग करें। प्रेगनेंसी या स्तनपान कराने वाली महिला को डॉक्टर की सलाह के द्वारा ही इसका प्रयोग करना चाहिए। नमस्कार।